दोस्तों, इस वीडियो में GST की एक इंपॉर्टेंट रिलैक्सेशन आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी तक अगर आपने नहीं किया है, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सभी नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलती रहें। तो GST के अंदर अभी हाल ही में एक नोटिफिकेशन इशू की गई है, नोटिफिकेशन नंबर थर्टी। ये नोटिफिकेशन 30 जुलाई को इशू की गई थी। इस नोटिफिकेशन के अंदर बेसिकली कुछ चीज़ें ऐसी थी जो आपको पहले से ही पता थी कि G S T R nine C का जो कि काउंसिल मीटिंग में ही डिसाइड कर दिया गया था। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट रिलैक्सेशन है जो आपको काफ़ी राहत देने वाली है। G S T R nine से रिलेटेड ये जो रिलैक्सेशन है ये आपको दी गई है पैराग्राफ एट के अंदर। और इसके साथ साथ दोस्तों आपको बता दूं कि G S T R nine अब up to rupees two crore अगर आपका टर्नओवर है तो एग्जम्प्ट कर दी गई है। आपको फाइल करने की आवश्यकता यहाँ पे नहीं है, आपको एग्जम्प्ट कर दिया गया है फाइलिंग से। G S T R nine C में अभी भी वही लिमिट है फाइव करोड़ की, लेकिन अब जो है आपको सेल्फ सर्टिफिकेशन ही करना है। चलिए अब हम बात कर रहे थे अपने इंपॉर्टेंट रिलैक्सेशन की। तो आपका जो पैराग्राफ एट है ना, पैराग्राफ एट के अंदर जो इन्होंने रिलैक्सेशन दी है वो आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाली है। किस तरीके से काम आने वाली है चलिए वो देखते हैं। ये मैंने ओपन कर ली है अपनी नोटिफिकेशन और इस नोटिफिकेशन के अंदर पैराग्राफ एट के अंदर आपको रिलैक्सेशन दे दी गई है और कहा गया है कि पैराग्राफ एट के अंदर जहाँ पे फिगर लेटर वर्ड्स, ये G S T R nine open हो गई है against serial number third, paragraph eight in the table in the second column के अंदर for the figure letters and words जहाँ पे एटीन नाइनटीन एंड नाइनटीन ट्वेंटी लिखा हुआ है वहाँ पे आपको पढ़ना है they occur as figure letter words eighteen nineteen nineteen twenty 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 one shall be substituted. तो कहने का मतलब ये है कि पैराग्राफ एट में आपको एक रिलैक्सेशन दी गई थी सत्रह अठारह अठारह उन्नीस और उन्नीस बीस के लिए। वो रिलैक्सेशन अब आपके लिए एप्लीकेबल हो जाएगी बीस इक्कीस के लिए भी। ठीक है, क्या वो रिलैक्सेशन थी? आ, वो रिलैक्सेशन बेसिकली ये हमने खोली है अपने इस जो है G S T R nine की इंस्ट्रक्शंस और इसका जो ये पैराग्राफ एट है वो मैंने ओपन कर लिया है। ये देखिए पैराग्राफ एट ओपन कर लिया है और इसका जो सेवनटीन एटीन नंबर कॉलम है इसके अंदर आपको जो है डिटेल की बात की गई है कि आपको summary of supply effective and received against a particular H S N code to be reported only in this table. और वो ऑप्शनल की गई थी TAXPAYERS के लिए जिनका टर्नओवर फाइव करोड़ है और मैंडेटरी किया गया था कि एच एस एन कोड आपको रिपोर्ट करना होगा। अगर आपका turnover above one point five but five crore है, लेकिन फोर डिजिट के लिए बोला गया था अगर अबव फाइव करोड़ है। तो इस तरह की रिक्वायरमेंट आपको यहाँ पे दी गई थी इस कॉलम के अंदर। लेकिन सत्रह अठारह अठारह उन्नीस और उन्नीस बीस में आपको रिलैक्सेशन दी गई थी कि ये टेबल आपके लिए ऑप्शनल रख दी गई थी। सेम अब ये जो नोटिफिकेशन आई है, इस नोटिफिकेशन के द्वारा बीस इक्कीस फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस में भी आपके लिए ये रिक्वायरमेंट ऑप्शनल रख दी गई है। तो ये एच एस एन वाली जो डिटेल्स हैं, ये आपके लिए ऑप्शनल हो गई हैं फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस के लिए भी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिलैक्सेशन है G S T R nine के अंदर। इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, इंपॉर्टेंट लग रही है तो शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए thank you for watching.